Hello students, welcome to our online platform CBC SIKSHA. I am your tutor Riya Singla. So हम करने जा रहे हैं स्पेलिंग एरर की फिफ्थ क्लास, ठीक है। हम स्पेलिंग एरर करने जा रहे हैं और ये इंग्लिश ग्रामर की फिफ्टींथ क्लास है, ठीक है। अगर किसी बच्चे को ने मेरी पहली वीडियोस नहीं देखी वो CBC SIKSHA, SIKSHA पे जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। चलो हम स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट वर्ड से। फर्स्ट वर्ड से अगर हम स्टार्ट कर रहे हैं तो आपके पास सिर्फ थ्री सेकेंड्स होंगे। जब मैं स्लाइड नेक्स्ट स्लाइड करूंगी तो मुझे कमेंट करने के लिए, मुझे आंसर बताने के लिए, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ो और कमेंट करो, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं अपने फर्स्ट वर्ड से। ओके, न्यू फैंगल्ड। न्यू फैंगल्ड का क्या मतलब होता है? कोई नई अनजानी चीज़, कोई न्यू नई अनजानी चीज जो newly developed thing which is अनजानी, which is unfamiliar, जो कि फैमिलियर नहीं होती ऐसी चीज, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं? न्यू फैंगल। अब ये हो सकता है कोई ऐप। अब ये क्या हो सकता है? कोई ऐप, वो एक न्यूली डेवलप्ड हुई है। पहले हम क्या करते थे, जैसे पेटीएम था, पेटीएम हो गया या गूगल पे हो गया, है ना, भारत पे, अब ये जो भी थे ये, ठीक है, ये, ये क्या था, हम लोग इनसे है तो नई चीज़ थी, बट हम लोग इससे फैमिलियर नहीं थे कि हमें डर लगता था कि अगर हम इस पे पैसे अपने, मतलब कोई भी हम अपने अकाउंट्स डिटेल, डिटेल इसके ऊपर भरेंगे तो उससे क्या होगा, हमारे, अ, हमारे अकाउंट्स क्या हो जाएंगे, मे बी शायद, अ, हैक हो जाएंगे, कुछ भी हो जाएगा, हमारा पैसे फंस जाएंगे। इसलिए हमें क्या कर, मतलब हमें इसलिए थोड़ा अनजानी थी ये, हमारे लिए न्यू नई थी पर अनजानी चीज़ थी जिसे हम फैमिलियर नहीं थे, तो उसको क्या बोलेंगे? न्यू फैंगल। तो ये जो ऐप थी वो हमारे लिए क्या थी? न्यू फैंगल्स थी, ठीक है। बताओ अब इसका आंसर, अ, बताओ इनमें से कौन सा सही है? वन टू थ्री एंड फोर। इसमें सही है वन, न्यू फैंगल्ड, न्यू फैंगल्ड, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट पे चलें। ओके, ये क्या है? ग्लिब। ग्लिब का क्या मतलब होता है? चमक और चीखना, अब मैं कहूँ एक ड्रेस है दैट इज कॉल्ड ग्लेबिंग, कि वो चमक रही है, ठीक है। अब मैंने ये वॉच डाली है तो इट इज ग्लेबिंग। ओहो, आंसर ही लिख दिया यार, आधी बात ही खत्म हो जाती है। कई बार ना एक्चुअल में याद नहीं रहता कि हम वर्ड वो हमने आपको एज अ उसमें दिया हुआ है, ठीक है। वॉच क्या है, अब ग्लीमिंग हो रही है, चमक रही है, ठीक है। कुछ भी जो चीज चमक रही हो वो चिकनाहट पे हो, जैसे फ्लोर हमारे कई बार चिकनाहट पे होता है, जब अगर हम मार्बल को जल्दी जल्दी वो करते हैं, क्या कहते हैं वो लग, पोचे वगैरह लगाते हैं, फ्लोर हम क्लीन करते हैं, तो वो क्या हो रहा होता है, चिकना होता है, ठीक है। स्लाइम चिकनी होती है ना, स्लाइम इज ग्लिबिंग, जिससे बच्चे आजकल खेलते हैं स्लाइम से। तो सेकंड वन इज करेक्ट, क्लियर हो गया। नेक्स्ट वर्ड पे चलो, फॉर्मिडेबल। फॉर्म, फॉर्मिडेबल, फॉर्मिडेबल का मतलब क्या होता है? भयंकर। भयंकर कुछ भी हो सकता है, कोई मूवी थ्रिल्ड हो सकती है, फॉर्मिडेबल हो सकती है। कई बार, कई बार क्या होता है, कुछ कई रोल ही ऐसा प्ले करते हैं ना मूवीज में, या कई बार हमारे कोई प्लेज होते हैं, प्लेज होते हैं, है ना, स्टेज प्ले जैसे जिसको बोलते हैं, है ना, वहां पे लोग, अ, ऐसा मतलब रोल प्ले करते हैं जिससे हम, जिससे देखने से भयंकर लगता है, डर लगता है। जब हम छोटे-छोटे थे ना, अ, जब हम छोटे थे और तब क्या होता था, वो होती थी क्या कहते हैं रामलीला जिसको बोलते हैं, जब, अ, दिवाली के पहले शुरू हो जाती थी रामलीला, तो वो उसमें, अ, मतलब एक जो वो उसकी बहन होती थी रावण की, वो बहुत बुरी तरह उसको बनाया होता था, ठीक है, ताकि वो उससे डर लगता था हमें, तो हम उससे बहुत डरते थे। जब वो आती थी वो बड़ा रू-, ऐसे चिल्ला के आती थी, ऐसा उसका पूरा ब्लैक कलर का उसने किया होता था अपने आप को। तो वो अब कई बार क्या होता है उसी प्ले में कई बार कई, अ, कई लोग जैसे काली माँ का रू-, अ, काली माँ का रोल प्ले करते हैं, तो उसमें भी कितना डर लगता है कई बार। तो कई बार तो इतने अच्छे रोल प्ले करते हैं, अगर हम किसी जागरण में जाएं तब वहाँ पे अगर वो कर रहे होते हैं, क्या कहते हैं कोई शो, अ, कोई, अ, रोल मतलब वो क्या कहते हैं झांकियाँ वगैरह निकाल रहे होते हैं, तो वहाँ पे भी अगर आता है तो कितना कई बार डर लगता है उनको देख के, ब-, बड़ा भयंकर से बने होते हैं, तो ऐसा भयंकर डांस कर रहे होते हैं, तो देख के कई बार डर लगता है, उसको क्या बोलते हैं, फॉर्मिडेबल। तो बताओ इसमें से कौन सा सही है, फॉर्मिडेबल?
सेकेंड बार फॉर्मिडेबल। ठीक है, क्लियर हुआ? आप भी मुझे प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे मुझे वो दिया करो, एग्जाम्पल्स दिया करो, ताकि मुझे ही पता चले कि आप बच्चे कर रहे हो कुछ। कमेंट किया करो कि हाँ, कि हम आप लोग जो कर रहे हो वो सही कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो। ठीक है, मुझे भी तभी पता चलेगा, कमेंट करोगे आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे। तो नेक्स्ट वर्ड पे स्टैगर। स्टैगर का क्या मतलब होता है? लड़खड़ाना, टू वॉक इम्बैलेंस। अगर वॉकिंग बाय वॉकिंग इम्बैलेंस हो जाता है, लड़खड़ाना। लड़खड़ाने की सबसे अच्छी एग्जाम्पल अगर देखी जाए, कई बार वो स्टेज शो हो रहे हैं, स्टेज शो होते हैं, होते हैं ना स्टेज शो, जहाँ पे मॉडलिंग, मॉडलिंग, मॉडल्स मॉडलिंग करते हैं। कई बार वो उनका चलते चलते रैंप में उनका पैर थोड़ा लड़खड़ा जाता है तो वो गिर जाते हैं, बट वो फिर भी एज एनी हाउ वो फिर भी बैलेंस करके चलते हैं वो, है ना। कई बार रैंप में उनका पैर फिसल जाता है हल्का सा, उन्होंने हील्स डाली होती हैं तो भी उनका पैर लड़खड़ा जाता है। और कई बार ऐसे नहीं सिर्फ लड़कियों ने हील्स डाली उनका पैर लड़खड़ा जाता है, आपको कई बार जो मैन होते हैं वो भी वॉक करते करते उनका पैर भी ऐसे एकदम ट्विस्ट हो जाता है, लड़खड़ा जाता है, तो भी वो चलते जाते हैं। ठीक है, तो उसको क्या बोलते हैं? स्टेजर। स्टेजर का मतलब ही यही है, स्टेजर जो कि स्टेज पे लड़खड़ा जाता है, स्टेजर, उसको क्या बोलते हैं? स्टेजर, स्टेज पे लड़खड़ाना। ठीक है, तो बताओ इसमें से कौन सा सही है? One two three and four. आपके पास सिर्फ और सिर्फ थ्री सेकेंड्स होते हैं to tell me which one is correct. One two three and four. बताऊं कौन सा सही है? सेकंड वन, स्टेजर। ठीक है, पता चल गया। आगे देखें, अब अब ये देखो इतना वर्ड है ना, कंफ्यूज हो जाते हैं इनमें से कौन सा सही है, हम खुद ही कंफ्यूज हो जाते हैं, आप लोगों ने तो होना ही है। स्ट्रिंगेंट, स्ट्रिंजेंट, स्ट्रिंजेंट, इसका क्या मतलब होता है? कठोर।
अम, कठोर को क्या बोलेंगे? स्ट्रिक्ट एंड स्ट्रिक्ट। जो बंदे बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, कठोर होते हैं। अब कुछ बंदे जो पुराने ज़माने के लोग होते हैं, है ना, स्पेशली जो राजस्थानी, अ, को मैं कह सकती हूँ, म-, मतलब मुझे मू-, मैंने एक मूवी में देखा था कि उन्होंने एक एज ए राजस्थानी एक एज ए रोल प्ले किया था कि वो राजस्थानी का कल्चर दिखा रहे थे। मुझे उस मूवी का नाम तो याद नहीं, ठीक है। उसमें क्या था, वो बहुत ज़्यादा एक तो मारवाड़ी टाइप होते थे वो लोग, है ना, तो वो इतने स्ट्रिक्ट होते थे ना, अगर उनकी लड़का अगर वो जॉब, अ, मतलब नौकरी नहीं करना चाहता तो उनके लिए गुड है। अग-, पता नहीं एक से एडवर्टाइजमेंट थी यू, अ, यूट्यूब पे ही होगी तो, हाँ, तो मूवी नहीं थी, अ, एक्चुअली एक लोग बनाते रहते ना उन, उनके ऊपर जैसे मु-, शॉर्ट मूवीज वो थी। तो वो लड़का अगर उसका काम नहीं करना चाहता, घर पे रहना चाहता है, तो उनके लिए वो बिल्कुल वैलिड था, ठीक है। बट अगर लड़की ने बोल दिया मुझे पढ़ने जाना है, बट वो उसको अलाउड नहीं करते थे, वो, वो उस चीज़ में बहुत वो स्ट्रिक्ट थे कि नहीं तुम लड़की हो, तुम पढ़ने नहीं जा सकती, ठीक है। तो वो क्या थे, स्ट्रिंगनेंट थे, स्ट्रिंगनेंट थे कि वो पूरे कठोर थे, कठोर थे कि हाँ कि तुम पढ़ने नहीं जाओगी। और कुछ, अ, होते हैं ना, कहीं पेरेंट्स होते हैं, कुछ फैमिली, फैमिलीज होती हैं कि बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं, जो उन्होंने बोल दिया वही होगा, पूरे फैमिली में पूरा वही रूल चलेगा, अदरवाइज वो कुछ और उनके खिलाफ भी कोई नहीं जा सकता और कुछ और रूल हो भी नहीं सकता, ठीक है। कुछ न कोई ना कोई ऐसा बंदा होता ही होता है, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रिंजेंट। तो बताओ इनमें से कौन सा स्ट्रिंजेंट ठीक है? S T R E N G E N T, S T R E N G A N T, S T R I N G E N T, S T R E N G I N T. बताओ कौन सा सही है? बताऊं? थर्ड वन। कौन सा सही है? थर्ड वन, ठीक है। चलें आगे। श्रीक, इसका मतलब क्या होता है? जी चुराना, वर्क ड्यूटी ना करना, अपना काम उसको मत नि-, नहीं निभाना, टू अवॉइड वर्क ड्यूटी। अब मैं कहूँ कि हाँ कि मुझे नहीं पढ़ाना आप लोगों को, ठीक है, तो वो मैं, मेरी ड्यूटी है आपको पढ़ाना, बट मैं कहूँ मुझे नहीं पढ़ाना तो वो क्या हुआ, मैं अपने काम से जी चुरा रही हूँ, ठीक है। अब कुछ बच्चे क्या करते हैं, अ, उन, उन्होंने बोल, अ, उन, बोला कि ये है तुम लोगों ने ये काम करना है, बट वो ना करें, ठीक है। अगर वो काम ना करे तो मतलब वो क्या कर रहे हैं, जी चुरा रहे हैं अपने काम से, ठीक है। क्या कर रहे हैं वो अपने काम से, जी चुरा रहे हैं, ठीक है। आगे चलें, वेग। वेग का क्या मतलब होता है, नॉट क्लियरली एक्सप्रेस, जो कि बंदा नॉट क्लियरली, इसका ये तो बताओ कौन सा सही है। मैंने इसका उनको इसका आजकल मुझे ऐसा हो रहा है कि मैं इसका आपको वर्ड मीनिंग करवा रही हूँ, आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ, दैट्स इट। श्रीक बताओ कौन सा सही है, one two three four, third one, S H R I K, shriek. और वेग का क्या मतलब होता है, टू नॉट क्लियरली एक्सप्रेस, जो कि क्लियरली एक्सप्रेस नहीं कर सकता अपने आप को, ठीक है। कोई भी बंदा, कोई भी चीज़, अब मैं कहूँ कुछ लोग होते हैं को अपनी बात ही क्लियरली नहीं एक्सप्रेस करवाते दूसरे बंदे को, बिकॉज ऑफ या तो उसको डर लगता है कि, या तो वो उसको लगता है कि ये बंदा कुछ ज़्यादा ही तेज है, मुझे भी, मुझे क्लियरली एक्सप्रेस ही नहीं करने देगा अपने व्यूज, सो बेटर है कि मैं चुप ही रहूँ, ठीक है। जो बंदा अपना क्लियरली अपने एक्सप्रेस नहीं कर पाता अपने आप को, उसको क्या बोलते हैं, वेग, ठीक है। समझ में आया क्या बोलते हैं उसको, V A G U E, vague. Second one clear हो गया। चले नेक्स्ट वन पे, टेंजिबल। टेंजिबल का क्या मतलब होता है, जिसे छूकर महसूस किया जा सके, जिसे टच करके महसूस किया जा सके। Like we said that in English, we can feel by touching the thing. कोई भी ऐसी चीज़ से हमें टच करके फील कर सके। अब मैं कहूँ, अ, ये हाथ, अब मैं आंखें बंद करके इस, हम वो गेम खेलते हैं ना कि हाथ पक, अ, टच करना, ये किसका हाथ है, आंखें बंद होती है तो पता चल जाता है ना कि टच करके ये हाथ है। तो कैसे पता चल जाता है, क्योंकि हम इसको मतलब इसको टच करके फील कर सकते हैं कि ये हाथ है। अगर मैं इसको पकड़ के टच करूँ तो मुझे पता है कि ये ईयर है, इसको टच करके फील करूँ तो पता चल जाएगा ये नोज है, ठीक है। इसको टच करूंगी पता चल जाएगा नेल्स है, ठीक है।
जिस, जिसको हम, अ, अब इसको टच करूंगी पता चल जाएगा कि रिमोट है, ठीक है। इसको टच करूंगी ऐसे पता चलेगा कि ये पेन है, ठीक है। ऐसे आइडिया तो हो ही जाएगा कि हाँ हाँ ये है क्या चीज़, ठीक है। उस चीज़ को क्या बोलते हैं, टेंजिबल, जिसको हम छू के फील कर सकते हैं कि ये चीज़ क्या है, ठीक है। अब जैसे कंप्यूटर की इनपुट डिवाइस होती हैं, आउटपुट डिवाइस होती है, वो भी टेंजिबल डिवाइस, टेंजिबल भी बोल सकते हैं उसको, वो टेंजिबल है कि उसको छू, छू, छू के हम पता कर सकते हैं कि ये कौन सी डिवाइस है, ठीक है। बताओ अब इनमें से कौन सा सही है, जल्दी जल्दी आंसर दिया कर बकअप स्टूडेंट फास्ट, कि इनमें से बताओ कौन सा सही है। 1 2 3 and 4, 1 2 3 and 4, T A N G A B L E, T E N ten, G I B L E tangible, T A N G I B L E tangible, T E N G A B L E tangible. Third one is correct, tangible, ठीक है, क्लियर हुआ। नेक्स्ट पे चलें, अनकैनी। अनकैनी का मतलब क्या होता है, विचित्र, strange, impossible to explain, strange, impossible to explain, कि जिस जो हमें नहीं पता अभी ये क्या चीज है, हम उसको एक्सप्लेन नहीं कर सकते, कोई स्ट्रेंज चीज। अब मैं कहूँ कि एग्जाम्पल लेके चलती हूँ कि मैं एक पेन है, मुझे नहीं पता ये क्या है। अब, अब, अब मूवी आई थी वो, आ, कौन सी आई थी, पीके। पीके मूवी में वो जो आमिर खान होता है उसको नहीं पता होता कि ये क्या बोल रहा है, उसके लिए सब कुछ स्ट्रेंज होता है, सब कुछ ही अलग होता है, उसको नहीं पता कि वो क्या, अब उसको मतलब अगर उसका सिर भी दर्द हो रहा है, अब उसको बोलना ही नहीं आता, उसको पता ही नहीं कि यहाँ पे बोलने से सब कुछ होता है, तो वो क्या कर रहा था, वो अप, वो, वो अपनी फीलिंग्स को एक्सप्रेस इम्पॉसिबल, वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था, उसके लिए इम्पॉसिबल था कुछ भी एक्सप्लेन करना, ठीक है। उसके लिए हर चीज स्ट्रेंज थी। उ-, उसने कई बार देखा, कई बार उसने क्या किया था, ऊपर सूट, उप-, ऊपर कमीज और नीचे घाघरा डाल लिया था। वो क्या था, वो स्ट्रेंज था, उसके लिए सब कुछ क्या था, एक स्ट्रेंजर था, उसके लिए सब कुछ एक विचित्र था, ठीक है। उसे नहीं पता था कि ये चीज क्या है क्या नहीं है, उसे नहीं पता था कि पैसे क्या होते हैं। वो कॉपीज ला के दे रहा था, कभी वो, अ, कुछ ला के दे रहा था, पर उसे नहीं पता जो पैसे होते हैं उसको ही एक्चुअल में मनी है, उससे ही वो चीजें खरीद सकता था। उसे लगता था वो गांधी जी की फोटो दिखा के वो सब चीजें खरीद सकता है, बट नहीं, पैसे देख के वो क्या करता था, चीजें खरीद सकता था। तो वो अपनी फीलिंग को, अब किसी भी चीज को वो एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था जब तक वो बोल नहीं सकता था। जिस दिन उसने बोलना शुरू किया तब वो एक्सप्लेन कर पाया अपनी चीजों को, उसके, उससे पहले वो अपनी चीजों को एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा था, इसलिए उसके लिए क्या था, वो अनकैनी था, वो इम्पॉसिबल टू एक्सप्लेन।
उसके लिए कोई भी चीज क्या थी, इम्पॉसिबल थी एक्सप्लेन करना। क्या था उसके लिए, इम्पॉसिबल थी चीजों को एक्सप्लेन करना। कौन सा सही है, फोर्थ वन। ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट पे चलें। टॉक्सिक, टॉक्सिक का क्या मतलब होता है, जहरीला। अब कई बार हमें देखा लिखा होता है टॉक्सिक, कई बॉटल्स पे लिखा होता है। अगर हम फरनैल की बॉटल खरीदें, अगर हम फरनैल की बॉटल खरीदें उस पर भी लिखा होता है टॉक्सिक, कि उसमें थोड़ा सा जहरीलापन हो सकता है। अब एनिमल्स देख लो, अब स्नेक क्या है, एक टॉक्सिक एनिमल है, उसमें बहुत जहरी जहर है, तो वो क्या हो गया, जहरीला। तो वो क्या है, जहरीला आदमी है, एनिमल है वो जहरीला। ठीक है, टॉक्सिक का क्या मतलब होता है, जो उसका मतलब क्या होता है, जहरीला। ठीक है, क्या मतलब होता है, जहरीला। कई बार बहुत जगह लिखा भी होता है कि इसमें जहर है, अब जहरीला है ये। अब अ-, अगर हम फार्मर्स की बात करें, फार्मर्स की बहुत सारी मेडिसिन, अ, मेडिसिन जो वो रे वगैरह कुछ भी ये फार्मर्स, अ, वो डालते हैं अपने फार्म में मेडिसिन वगैरह, ठीक है, जिसको हम खाद भी बोलते हैं, अगर वो डालते हैं उस, उसमें लि-, उसमें टॉक्सिक्स होते हैं, उसमें जहर, जहरीलापन होता है कुछ ना कुछ, ठीक है, कुछ मात्रा में। तो बताओ इनमें से कौन सा सही है, 1 2 3 एंड 4। 1 क्लियर हो गया। चले नेक्स्ट पे, वैलिडेट। अब हमें, अ, लिखा होता है ना वैलिडेट कि ये इत-, अब हमारा फोन है, आपका वैलिडेशन 3 अप्रैल को 2022 को इसकी आपकी वैलिडिटी इतनी है कि इसके बाद ये खत्म हो जाएगा। किसकी वैलिडिटी इतनी है कि वो आपको पहले, इसका मतलब क्या था, कंफर्म, कि आपको पहली, पहली कंफर्म रेक्टिफाई कर देते हैं, वो रेक्टिफाई कर देते हैं कि इसकी वैलिडिटी इतनी है, ये इतनी तारीख तक वैलिडेट है, उसके बाद इसकी वैलिडिटी खत्म हो जाएगी, इसलिए आप रिचार्ज कराएँ, वो बोलते हैं ना, तो वो क्या हो गया, वैलिडेट, कंफर्म कर देते हैं कोई चीज को, वैलिडेट। सेकंड वन कौन सा सही है, सेकंड वन। क्लियर हो गया। नेक्स्ट पे चलें। वी, वी का मतलब क्या आता है, to compete with other people to obtain something. To क्या बोला है मैंने, to compete, to compete with other people, to compete with other people, other people to obtain something, कोई चीज को हासिल करने के लिए लड़ाई करना, कोई चीज को हासिल करने के लिए कम्पीट करना। सबसे अच्छी एग्जांपल है रियलिटी शोज। अब हम रियलिटी शोज देखते हैं, उसमें उनके टास्क होते हैं कि आप टास्क परफॉर्म करो, ठीक है, टास्क परफॉर्म करते हैं वो लोग। अगर हम बिग बॉस में चल जाए, रोडीज में चल जाए, स्प्लिट्सविला में चल जाए, एनीथिंग, किसी भी रियलिटी शोज में चल जाए, उनके टास्क होते हैं ताकि वो कम्पीट करेंगे एक दूसरे के खिलाफ जाके, ताकि उस चीज़ को हासिल कर सके। अगर इम्यूनिटी की बात करें उनकी, अगर उनकी इम्यूनिटी की बात करें तो इम्यूनिटी हासिल करने के लिए वो क्या करते हैं, खुद, खुद को क-, दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं। A X Y Z A B C से कम्पीट कर रहा है, X Y A B C से कम्पीट कर रहा है, है ना। उससे क्या होता है कि वो एक दूसरे के साथ कम्पीट करते हैं, एक दूसरे के साथ अपनी इम्यूनिटी के लिए कुछ चीज़ चाहने के लिए। वो चाहते क्या हैं, ऑब्टेन समथिंग। ऑब्टेन क्या चाहते हैं वो, ऑब्टेन क्या है वो, ऑब्टेन क्या कर रहे हैं वो, इम्यूनिटी, ताकि वो सु-, सुरक्षित हो, ताकि वो सेफ हो, ठीक है। किससे, एक दूसरे के साथ कॉम्पीट करने के बाद, एक दूसरे से कॉम्पीट करने के बाद वो क्या कर रहे हैं, इम्यूनिटी सेव कर रहे हैं। तो उस चीज को क्या बोलेंगे, to compete with one, with other people to obtain something. किसी चीज को पाने के लिए हम क्या करते हैं, वी, उसको क्या बोलते हैं, वी, वी आई ई, वाई भी बोलते हैं इसको, वाई। ओके, वूज, इसका क्या मतलब है, दुख, sorrow, stress, sorrow and stress मतलब दुख, सोरो एंड स्ट्रेस। सोरो के क्या मतलब होता है, दुख। कई बार किसी को, हर बंदे को, हर एक ही लाइफ में क्या होता है, दुख होता ही होता है। हर बंदा सुखी भी होता है, हर बंदा दुखी भी होता है, स्ट्रेस सबको होता है। अब एग्जाम्पल लेके चलते हैं स्ट्रेस की। अब मैं कहूँ मुझे बहुत स्ट्रेस है, एग्जाम आने वाले हैं, मुझे पढ़ना है, मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या पढ़ूँ और कैसे पढ़ूँ, ठीक है। वो चीज़ क्या होती है, वही, वॉइस, ठीक है। वॉइस को क्या बोलते हैं, जैसे मैं कहूँ मुझे स्ट्रेस है कि एग्ज़ाम आ रहे हैं, बच्चों ने पढ़ना है, मुझे उनको पढ़ाना है, मुझे ये भी कराना, मुझे वो भी कराना है, ये भी करना है। और बच्चों के, बच्चे कहें मुझे ये स्ट्रेस है, मेरा तो अभी जीके पड़ा है, रीजनिंग पड़ी है, मुझे अभी जीएस भी करनी है, ठीक है, मुझे क्वांट भी पढ़ना है, अभी इंग्लिश भी पढ़नी है, पॉलिटिक्स भी पढ़नी है, सारा मैं अब सबके मेरे एक एक दो दो चीज़ें पढ़ी हैं, तो अब मैं कैसे क्या करूँ, उनको स्ट्रेस हो जाता है। उस चीज़ को क्या बोलते हैं, वॉइस। क्या बोलते हैं, वही। बताओ अब इनमें से कौन सा सही है। फर्स्ट वन वॉइस, ठीक है। यान, मैं कहूँ यान, ये क्या कर रही हूँ मैं, उबासी लेने को क्या बोलते हैं, उबासी लेने को क्या बोलते हैं? यॉन। कोई ऐसे करता है, कोई ऐसे करता है, कोई ऐसे करता है, कोई ऐसे करता है। उबासी लेने को क्या मोस्टली क्या बोलते हैं? यॉन। क्या बोलते हैं? यॉन। क्लियर हो गया? अब बताओ इनमें से कौन सा सही है? One two three and four. Third one yawn. ठीक है, नेक्स्ट है veteran. Veteran, a person who have well experienced, जो पर्सन बहुत ज़्यादा वेल एक्सपीरियंस्ड है उसको क्या बोलेंगे? वेटरन। क्या बोलेंगे उसको? वेटरन। ठीक है, अब जैसे मैं कहूँ, अब जो हमारे बॉस हैं, हम एज अ एम्प्लॉय काम कर रहे हैं कहीं पे भी, अगर आपके बॉस हैं, वो बॉस क्यों बने हैं? क्यों? क्योंकि वो वेटरन है, क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत एक्सपीरियंस है, अनुभवी हैं वो, तो वो क्या हुए? वेटरन। क्या हुए वो? वेटरन। तो अब इनमें से बताओ कौन सा वेटरन सही है? One two three and four, which one is correct? One. कौन सा सही है? वन, वेटरन। चले नेक्स्ट पे, क्वैश। क्वैश का क्या मतलब होता है? रिजेक्ट। क्वैश का क्या मतलब होता है? रिजेक्ट, किसी को किसी, किसी में भी खत्म करना। खत्म करने को क्या बोलते हैं? रिजेक्ट। अब मैं एग्जांपल दूं इसकी, उम, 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 अब वो, अ, खत्म करना, कोई चीज को रिजेक्ट करना, खत्म करना। कंप्यूटर्स के एग्जांपल लेते हैं हम। कंप्यूटर की अगर एग्जांपल लें, पहले माइक्रो कंप्यूटर्स और मैक्रो, अ, बहुत ज़्यादा माइक्रो कंप्यूटर्स होते थे, ठीक है, डेस्कटॉप कंप्यूटर्स भी होते थे, डेस्कटॉप अभी भी हैं, बट कहीं ना कहीं डेस्कटॉप को रिप्लेस किसने कर दिया? स्मॉल और पतली स्क्रीन ने। स्मॉल और पतली स्क्रीन ने क्या कर दिया? रिप्लेस कर दिया। ठीक है, तो जो माइक्रो कंप्यूटर थे हमने उनको रिजेक्ट कर दिया, वो बिल्कुल ख़त्म हो गए, तो वो क्या हो गए? क्वैश हो गए। क्या हो गया? वो क्वैश हो गए। तो अब बताओ इनमें से कौन सा क्वैश सही है? First one quash, Q U A S H, quash. Next पे चले, अडॉन। अडॉन का क्या मतलब होता है? सजाना। क्या मतलब होता है? सजाना। अब मैं कहूँ कि मुझे अपना घर सजाना है, अडॉन करना है, किसी अगर अब, अब देखा ना अब कितने फंक्शंस होते हैं, अ, मैरिज में, उसमें लोग स्पेशल मेहन हल्दी और मेहंदी के फंक्शन में कितनी ज़्यादा अपने घर को एक थीम तैयार करते हैं ताकि वो सजा सके उस चीज़ को, है ना। तो उसको क्या बोलते हैं? एडॉन। क्या बोलते हैं? एडॉन। तो बताओ इनमें से कौन सा सही है? 1 2 3 एंड 4। जल्दी जल्दी कमेंट कर किया कीजिए फ्रेंड्स, स्टूडेंट्स, तो उतना ही मुझे पता चलेगा कि आप लोग एक्टिव हो। जिन बच्चों ने कॉपीज नोटबुक्स लगाई हुई हैं वो आज के वर्ड्स भी उसमें ऐड कर लो स्पेल चेक के, ताकि आपको हेल्प मिल जाए। ठीक है, और जिन जो बच्चे नए हैं उनको भी बता दूं, मैंने, अ, नोटबुक लगवाई हुई है। मेरी क्लास में सब बच्चे ने, जो भी बच्चे हैं एक्चुअल में पढ़ना चाहते हैं तो नोटबुक और पेन लेकर ज़रूर बैठें। जो बच्चे एक्चुअल में पढ़ना चाहते हैं, एग्ज़ाम क्लियर करना चाहते हैं, एक्चुअल में सीरियस हैं, तो नोटबुक और पेन लेके ज़रूर बैठे, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है खाली वीडियोस देखने का, जब तक आपने लिखना नहीं है। तो बताओ इनमें से कौन सा सही है? फोर्थ वन, अडॉन। चलो नेक्स्ट पे, wholeheartedly, with complete interest and enthusiasm, पूरे दिल से।
पूरे दिल से। अब मैं कहूँ मैं पूरे दिल से अपनी, पूरे दिल से मैं अपनी पढ़ाई कर रही हूँ, पूरे दिल से मैं अपनी पढ़ाई कर रही हूँ, उसको क्या बोलेंगे? होल हार्टेडली। बताओ इनमें से कौन सा सही है? 1 2 3 एंड 4। पूरे दिल से कोई भी हमें काम करना चाहिए, हमें पूरे दिल से करना चाहिए, अपने होल हार्ट से करना चाहिए, ठीक है। Wholeheartedly. Second one is correct. Second one क्या है? सही है। आगे देखो, सवेद, सवेद, ब्रॉड स्ट्रिप ऑफ क्लोथ, किसी भी क्लोथ का टु-, अ, चौड़ा टुकड़ा और किसी लैंड का भी, लैंड का भी चौड़ा टुकड़ा, उसको क्या बोलते हैं? सवेद, सवेद, द सब, सवेद, सवेद। बताओ कौन सा सही है? 1 2 3 एंड 4। First broad strip of a cloth. जल्दी जल्दी बताया करो स्टूडेंट्स, ताकि पता चले मुझे भी कि आप कुछ कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। 1, first is correct. Next is subtle. Subtle जो चीज क्या है? Small but important. Small but important, उसको क्या बोलते हैं? सबटल। कोई चीज छोटी हो बट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हो, ऐसी चीज़ बताओ। मैं आपको एग्जांपल देती हूँ ये। अब ये रिमोट है, छोटा सा है बट इम्पॉर्टेंट है। क्यों? स्लाइड्स को आगे पीछे करने के लिए हैंडी है और इसको मैं अच्छे से आगे पीछे कर सकती हूँ, इसलिए ये क्या है? सबटल है। छोटा है बट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो बताओ कौन सा सही है इसमें से? अब 1 2 3 एंड 4। 1, फर्स्ट वाला सही है, subtle. Okay, thank you student, have a great day. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो, अ, स्पेलिंग चेक एरर की। तो जिस बच्चे को किसी भी चीज़ में दिक्कत है, किसी भी, किसी चीज़ के भी रिगार्डिंग कोई दिक्कत है, चाहे वो हमारे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में हो, कोई ऑनलाइन कोर्स में हो, अगर आपको किसी चीज़ की अपडेशन चाहिए कोई भी कि कौन सी पोस्ट निकल रही है, तो भी आप CBC जा, पे जाके चेकआउट कर सकते हैं। हम सब कुछ अपडेट करते रहते हैं, ठीक है। तो जाके प्लीज़ चेकआउट ज़रूर किया कीजिए CBC SIKSHA। Okay, thank you.